So hi guys welcome to my channel so आज हम एक फ़ोन की unboxing लेके आए हैं, जो कि मोटोरोला की तरफ़ से आता है। इस मॉडल का नाम है moto g13। इसका जो प्राइस रेंज है वो टेन थाउज़ेंड रुपीज़ का है। Ten thousand twenty four rupees का मैंने ये flipkart से ऑर्डर किया है। हाँ ये एक्सक्लूसिवली अभी flipkart पे ही लॉन्च हुआ है चार पाँच दिन पहले। सो मैंने ये मंगाया अपनी मदर के लिए, वो यूज़ करें इसको। एंड एक फटाफट इसको अनबॉक्स करते हैं। सो, सबसे पहले तो इसमें आपको केस जो है वो लगा हुआ मिलता है फ़ोन के अंदर एज इट इज़ ये ऐसा नहीं है कि अलग से आपको लगाना हो। इसमें एक क्लियर केस आपको फ्री मिलता है लगा हुआ। एंड एक बार अंदर चेक करते हैं कि क्या क्या मिलता है। बेसिकली इसमें आपको ईयरफोन नहीं मिलता, एक यूज़र मैनुअल देखने को मिलती है। एंड इसमें एक चार्जर रहेगा, टेन वोल्ट का सपोर्ट करेगा fast charging and U S B C type आपको एक केबल मिलेगी। काफ़ी अच्छी बात है, टेन थाउज़ेंड के अंदर आपको ये U S B C type देखने को मिल रहा है। ये कुछ इसके फीचर्स हैं, जो कैमरा वगैरह है, ट्रिपल कैमरा मिलता है आपको इसमें पीछे। एंड फिफ्टी मेगा पिक्सल का कैमरा रहेगा। एंड साथ में जो दो कैमरा हैं वो टू टू मेगा पिक्सल के हैं। एक सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है आपको। एंड इसके साथ एक charger ten volt supporting, fast charging. And इसमें U S B A to U S B C है, बट कोई बात नहीं, यू एस बी सी होना चाहिए, बाकी तो कोई मतलब नहीं होता। एंड ये आपको यू एस बी सी जो मिल रहा है ये भी एक फास्ट चार्जिंग सपोर्टिंग केबल है, बट इसकी लेंथ लंबी नहीं है, बट ठीक ठाक <clears throat> लेंथ है, चल जाएगा आपका काम इसमें। एंड बिल्ड क्वालिटी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है जैसे कि वन प्लस वगैरह की होती है, काफ़ी थिक केबल होती है, बट कोई नहीं, लेकिन सिंपल नॉर्मल क्वालिटी है इसकी, ठीक ठाक। बाकी और कुछ नहीं मिलता बॉक्स में, <clears throat> सिंपल सा बॉक्स है। एंड इसमें आपको जो ये फ़ोन है इसके फटाफट चेक करते हैं कैसा ये आपको दिखता है। इसका जो बैक पैनल है वो आपको फ्रॉस्टेड फिनिश का मिलता है, जो कि लुक लाइक होता है आपका ग्लास, बट वो होता प्लास्टिक है। सो यूज़ करने में काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है इसका ग्लास। बाकी टूटेगा गिरेगा तो इतना टूटेगा नहीं बिकॉज प्लास्टिक है। एंड फिनिश काफ़ी अच्छी है, प्रीमियम smartphone आपको ये लग रहा है। नीचे आपको एक स्पीकर मिलते हैं एंड माइक्रोफोन है। एंड सबसे अच्छी इसकी एक बात है कि इसका जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो आपको phone unlock and lock button के साथ ही मिलता है इन बिल्ट में। यहाँ पे आपको डॉल्बी एटमॉस का भी सब सपोर्ट मिलता है इसमें। टेन थाउजेंड का एक ये अभी नंबर वन एक यही फ़ोन है जिसमें आपको डॉल्बी एटमॉस मिल रहा है। एंड काफ़ी स्मूथ फ़ोन है। अभी एक बार इसको ऑन करते हैं, देखते हैं।
तो बेटा बहुत दूर हो गया।
एंड गोरिल्ला ग्लास इसमें कुछ तो एक पांडा ग्लास की जो है वो स्क्रीन जो है वो यूज़ किया गया है। इसका जो पैनल है पांडा ग्लास सपोर्टेड है। Panda glass is like Gorilla glass but थोड़ा सा लो क्वालिटी होता है, जो कि इतना ज़्यादा स्टडी नहीं होता, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं होता बट एक मीडियम क्वालिटी से आपको देता ही है बिकॉज़ टेन थाउज़ेंड के फ़ोन से इतनी ज़्यादा अभी उम्मीद नहीं कर सकते।
हाँ। सरिता बहुत बढ़िया है। बहुत बढ़िया है। महाजन को तो क्या बेटे परिवार को क्या।
सो, इसको भी हम एक बार चेक करते हैं। इसका फिंगर स्कैनर काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। मतलब इन अ सेकेंड वो आपको अनलॉक करके दे रहा है फ़ोन। सो, काफ़ी सही है टेन थाउज़ेंड की बजट में। काफ़ी स्मूथ है। हाँ इसकी जब मैंने डिस्प्ले यूज़ करी तो डिस्प्ले इसकी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगी मुझे। लाइक मैं आईफोन यूज़र बट ये एंड्रॉयड फ़ोन की डिस्प्ले भी काफ़ी अच्छी लगी मुझे। काफ़ी स्मूथ है। हाँ ninety and thirty ninety and sixty इसमें रिफ्रेशर मिलता है। अभी मैंने इसको नाइन्टी पे सेट किया हुआ है। हल्का सा बैटरी कंज्यूम करता है बट काफ़ी स्मूथ चलता है इतना because five thousand M H की इसकी बैटरी है। सो आई प्रेफर कि इसको नाइन्टी हर्ट्स पे ही रखें। सो दैट्स इट ये वीडियो का इसकी unboxing थी क्विक unboxing काफ़ी अच्छा क्लासी फ़ोन लग रहा है। सो, अगर आपको किसी घर में आपको लेना हो ये फ़ोन सो डेफिनेटली रिकमेंड करूँगा under ten thousand rupees the best phone.